सो हेलो गाइज कैसे हो आप सभी तो जैसा की आपको पता ही है आज कल हम बैंट एन अल्टिमेट एलियन सीरिस के लास्ट एपिसोड की ओर बढ़ रहे हैं बढ़ना क्या है आज हम उस एपिसोड तक पहुँच गए हैं पर इस एपिसोड को सुरू करने से पहले इसके और है जिससे इस एपिसोड की स्टोरी पूरी होती है तो पहले उने जाकर देख लो दोनों एपिसोड का लिंक डिस्क्रिप्शन में है फिर भी उन दो एपिसोडों को मैं सौर्ट में समझा देता हूं तो जैसा की पिछले एपिसोडों में हमने देखा सबको ये पता जल आता है कि डाइगन सील से बाहर आने वाला है तो बैन और जोर्ट सील वाली गुफा की ओर जाते हैं जहां डाइगन खुद बहार नहीं आ सकता था क्यूंकि किसी ना किसी को बाहर से सील तोड़नी थी तो डाइगन अपने नए गुलाम विल्गैक्स को बाहर भेजता है जो गवन को अपने वस्त में कर लेता है», गवन सील को तोड़ने लगती है। पर कैविन गवन पर अपने सरीर का मैटल उसके सरीर पर चड़ा का डाइगन का कंट्रोल तोड़ देता है, पर तब तक सील तूट गई थी और डाइगन बहार आ गया था और विल्गैक्स का चेला साइफन भी यहां पहुँच गया था अब आगे तो इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं डाइगन सभी को बता रहा था और अपने जॉर्ज तो डाइगन के बहार आते ही उस पर भड़क उठे हैं तो डाइगन बोलता है नन्नी सी जान और इतनी हिम्मत कहकर विल्गैक्स को हुकुम देता है खतम करो इसे पर विल्गैक्स वहां से कहीं चला गया था तो जॉर्ज बोलते हैं तुमारा चमचा हमेशा की तरह अपने ही नतीजे पर पहुँच गया वो तुमें छोड़ कर चला गया तो डाइगन कहता है मेरे पास सिर्फ अकेला विल्गैक्स नहीं है और एसोटेरिकास से जॉर्ज पर हमला करवा देता है लेकिन कैविन अपनी गन से सभी एसोटेरिकास को मार देता है लेकिन और भी एसोटेरिकास आ गए थे तो बैं सीधा वेविंग में बदल जाता है और बोलता है ये कुछ ना है लेकिन डाइगन का टैंटिकल रीग्रो हो जाता है जिससे गुस्सा होका डाइगन बैं को अपने टैंटिकल से पकड़ कर उस पर अपनी आँखों की लेजर से हमला करता है जिससे बैं को काफी दर्द हो रहा आता अल्टिमेट वेबिक की ये हालत ग्वेन और कैविन भी देख रहे थे जिन पर एसोटेरिकाज हमला कर रहे थे ग्वेन की सील्ड के अंदर कैविन कहता है हमें जॉर्ज को बचाना होगा क्यूंकि एजमत की तलवार सायद डाइगन को हरा सकती है और यहां डाइगन बैं को दूर फेकता है क्या तुम इतने ही बहादुर हो तो बैन बड़े ही स्वैग में बोलता है कहकर डाइगन पर अटेक करता है पर डाइगन भड़क कर अपनी आँखों से आस्मान में बादल बनाकर लाल एसिट की बारिस करा देता है जिससे Ben को काफी तकलीफ होती है क्योंकि Acid से पूरा सरीर जलता है Ben Diagon पर Attack भी करता है पर Diagon गायब होकर फिर से आस्मान में चला जाता है आकिर में Ben Acid की बारिस नहीं सह पाता और पानी में गिर कर Normal हो जाता है फिर हम George, Kevin और Gwen को देखते हैं उनको Ben नहीं दिख रहा था तो Gwen बोलती है Ben कहा है, कहीं Diagon ने उसको कुछ कर तो नहीं दिया और George सीधा Diagon की ओर जाता है Ben को भी होस आ गया था वो भी खड़ा उठकर पहले वाइल्ड मत में और फिर Ultimate वाइल्ड मत में बदल जाता है George और सभी Diagon की लेजर से बच ही रही थे कि तभी Ben भी वहाँ पहुँच जाता है जिससे Gwen Chan की सांस लेती है Ben Gwen को बोलता है अपना मैना बचा कर रखो तो Gwen बोलती है तुम्हें अभी भी Wilgax की फिक्र है तो Ben कहता है इसकी Acid की बारिस के अलावा मुझे Wilgax के इरादों से भी डल लग रहा है आखिर वो कर क्या रहा होगा नाम लिया और Wilgax हमें दिखाया गया असल में Wilgax साइफन से एक मसीन बनवा रहा था इस मसीन के बारे में हमें आगे पता चलेगा और यहां Diagon की लेजर George पर लगने ही वाली थी लेकिन तभी क्रोमस्टोन आकर Diagon की लेजर को एब्जॉप कर लेता है और George और क्रोमस्टोन दोनों मिलकर Diagon पर एक के बाद एक अटेक करने लगते हैं तो क्रोमस्टोन कहता है अब मेरी पावर खत्म Gwen कहती है नहीं तुम कितनी पावर एब्जॉप कर सकते हो बोलता है George अब बस बहुत हुआ और एक पावरफुल विजली का जटका George पर दे मारता है जिसको George की तलवार भी नहीं रोक पाती और George बूडे होकर पत्थर में बदल कर मिटने लगते है जिससे Ben को काफी बुरा लगता है और वो बोलता है अब सब कुछ हमें करना होगा तो अब जोस में डाइगन बोलता है और एंट्री होती है हमारे में विलन विल्कैक्स की तो डाइगन बोलता है अब मुझे अपनी जीत दिखाई दे रही है मेरे साथ आ जाओ तो सायद मैं तुमें कम दर्दनाक मौद दू तो विल्कैक्स बड़े ही स्वैग में जवाब देता है तुमें के लगा मैं तुमें अपने यूनिवर्स पर जीत हासिल करने दूँगा तुमें तभा करने के बाद मैं तुमारे और इस यूनिवर्स पर राज करूँगा ये है अपना Wilgax यार ये है और जैसे ही Diagon अपनी आँखों से लेजर मारता है तो तबी साइफन अपनी मसीन को उपर करके उसकी ताकत को उस मसीन से एब्सॉप करने लगता है विल्गेक्स कहता है तुम बेवकूफ हो ये कोई हत्यार नहीं है ये बॉक्स मैनुकुलस है जो पावर को एब्सॉप करती है तो डाइगन बोलता है मेरा तो वजूध ही पावर है और उस मसीन के अंदर समा जाता है अब विल्गेक्स पर डाइगन की पावर्स माननी थी तो बेन साइफन को मना भी करता है क्योंकि अगर विल्गेक्स को डाइगन का भी पावर्स मिल गया तो उसे रोकना नामुम्किन हो जाएगा लेकिन साइफन लेजर विल्गेक्स पर मार देता है जिससे विल्गेक्स आस्वान में जाकर विल्गेक्स से अब डाइगेक्स बन ग लेती है वो सभी थोड़ी देर के लिए चैन की सांस ले ही रहे थे कि तभी विलगैक्स प्लमबर बेस के उपर आकर अपनी एसोटेरिकास की सेना से प्लमबर बेस पर हमला करवा देता है लेकिन इंटेलिजेंट ग्वैन बेस की लेजर्स का फाइदा उठा कर उन पर अटेक क प्लमबर बेस के अंदर घुसता है और आते ही ग्वैन और केविन को धेर कर देता है और बैन को बोलता है अब तुम मुझे हराने के लिए कौन सा बोरिंग एलियन बनोगे तो बैन कहता है मैं कोई भी एलियन नहीं बनूँगा क्यूंकि तुमारे लिए मेरे पास एक सरप् प्लमबर आता है बैन को उस तलवार को चलाना आ गया था तो एजमत की तलवार बैन को जॉर्ज की तरह नाइट वाला सूट देती है तो अब बैन डाइगेक्स के हमले को चीरते हुए आगे बढ़ रहा था और फिर बैन उसके पेट पर तलवार घुसा देता है जिससे बैन बोलता है तुमारे पास अल्टिमेट्रिक्स है एजमत की तलवार है और हाँ डाइगन की भी पावर है तो अब तुम क्या करोगे बैन कहता है मैं पहले सभी को एसोटेरिका से वापस इंसान मनाऊंगा तो विलगैक्स बैन को भढ़काने लगता है तुम चाहो तो ऐसा करने से मना करती है और जूली भी सीप की मदद से वहां आकर बैन को ऐसा करने से मना करती है तो बैन बोलता है तुम मुझे रोकने की कोशिस करोगे तुम सब समझ नहीं रहे हो मैं सब की मदद एक साथ कर सकता हूँ तो वो उसे बताते हैं अगर तुमने ऐसा करा तो त बैन सब को चुप करके साइड में जाकर सोचने लगता है। बैन हर वो लमहा याद करता है जो बैन के साथ सुरू से अब तक हुआ और तलवार पकड़ कर पूरी पावर पृत्वी पर मार देता है। तो केविन बैन को बोलता है क्या किया तुमने तो बैन कहता है वही जो मैंने कहा था मैं करूंगा। मैंने पृत्वी के हर एक सक्स को एसोटेरिका से इंसान मना दिया ताकि वो अपनी जिन्दगी जी सके जिससे खुसो कर जूली बैन को किस कर देती है। तो बैन बोलता है इसके आगे तो सारी पावर्स कम है। और कहता है ये बताओ अब इस तलवार का क्या करूं। तो तभी वहाँ पर एजमत टेलिपोर्ट होकर बोलता है मेरे खाया से इसे बनाने वाले को लोटा दो और तलवार को गायब कर देता है और बैन को अल्टी मेट्रिक्स भी लोटाने को बोलता है जिससे बैन बोलता है एजमत मैंने अपनी काबिलियत साबित कर तो ली तो एजमत बोलते हैं तुमने अपनी काबिलियत तो साबित कर ली पर ये नकली कॉपी तुमारे लायक नहीं है बैन फिर भी नहीं समझता तो एजमत उसे उसकी कलाई देखने को कहते हैं और फिर हम Ben के हाथ पर एक नई Improved Version Omnitix देखते हैं जिससे Ben 10 Omniverse की शुरुआत हुई और आखिर में ये important detail भी सुन लो और इसी के साथ Ultimate Alien Series पूरी तरह से end हो जाती है मैं आसा करता हूँ आपको ये ending अच्छी लगी होगी और आप वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करोगे मैं आपको मिलूँगा अगली धमाकेदार वीडियो के साथ तो तब तक के लिए बाई